आज देश हो या विदेश, मंदिर हो या घर, सनातन धर्म को मानने वाले हर हिंदू परिवार के हृदय में एक आरती का विशेष महत्व है। वो आरती है जगत के पालन भगवान विष्णु की। Om Jai Jagdish hare. आज विश्व का कोई भी हिंदू परिवार ऐसा न होगा जो इस आरती के बोल याद न रखता हो, किंतु आज शायद बहुत कम लोग ही इसके रचयिता के नाम को जानते होंगे। इस आरती के रचनाकार थे पंडित p.shradharnand sharma। शर्मा ने इतने सरल शब्दों में इस आरती को पिरोया कि मात्र एक बार श्रवण करने से इसके बोल याद हो जाते हैं। सनातन धर्म में जो श्लोक आदि ईश्वर की उपासना हेतु गाए जाते हैं, उन सब का निचोड़ इस आरती में पंडित शर्मा ने देने का प्रयास किया और वे काफी हद तक सफल भी रहे। पंडित p.shradharnand sharma का जन्म 30 सितंबर 1837 में पंजाब के लुधियाना के पास फुल्लोर नामक स्थान में हुआ था। आपके पिता पंडित जय दयालु शर्मा भी एक अच्छे ज्योतिषी थे। उन्होंने अपने पुत्र के जन्म के बाद ये भविष्यवाणी की थी कि बालक अद्भुत होगा और इसकी रचना के बाद इसकी ख्याति युगों युगों तक रहेगी। श्रद्धाराम को बचपन से ही उनके माता-पिता ने धार्मिक संस्कार देना प्रारंभ कर दिया था। उन्होंने 7 साल तक गुरुमुखी अर्थात पंजाबी में पढ़ाई की और उसके बाद संस्कृत, हिंदी, ज्योतिष शास्त्र का अध्ययन किया। सन 1870 में आपने Om Jai Jagdish hare आरती की रचना की। आपकी विद्वान भारतीय धार्मिक विषयों पर वैज्ञानिक दृष्टिकोण से लोग आपके भक्त से हो गए। जगह-जगह पर आपको धार्मिक विषयों पर व्याख्यान देने के लिए आमंत्रित किया जाता था और तब हजारों की संख्या में लोग आपको सुनने आते थे। आपने जब भी अपनी लिखी Om Jai Jagdish hare की आरती गाकर सुनाई, आरती सुनकर लोग भक्ति रस में खो से जाते थे। इस आरती के बोल आज भी 148 साल बाद कई पीढ़ियां गुजर जाने के बाद लोगों की जुबान पर बने हुए हैं। आपकी इस आरती के अलावा कई ऐसी धार्मिक ग्रंथ और लेख है जिसे लोग आज भी पढ़ते हैं। Om Jai Jagdish hare के रचयिता पंडित p.shradharnand sharma 24 जून 1881 को आपका लाहौर में निधन हुआ था, लेकिन आज भी इनकी लिखी ये आरती हर जनमानस के जुबान पर है।